आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी एकदम बहुत ही ज़्यादा tasty, healthy, high protein breakfast की रेसिपी। और इसे मैंने तीन दालों को मिक्स करके बनाया है। बहुत ही ज़्यादा easy रेसिपी है, आप झटपट से सिर्फ 10 से 15 मिनट में इसे बना सकते हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, घर में बच्चे बड़े जो भी हैं सभी को ये नाश्ता बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। साथ में ही दो तरह की यहाँ पे हम चटनी बनाएंगे, एक तो बनाएंगे टमाटर वाली और दूसरी यहाँ पे बनाएंगे मूंगफली की। दोनों ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें लेने हैं कुछ चावल। तो यहाँ पे सवा कटोरी मैंने चावल लिए हैं। अब साथ में ही डालेंगे यहाँ पे एक कटोरी भर के साबुत मूंग की दाल और साथ में ही डालेंगे यहाँ पे एक कटोरी भर के चना दाल और उसके बाद ऐड करेंगे एक कटोरी भर के उड़द दाल। तो यहाँ पे आप ना छिलके वाली मूंग दाल का यूज़ भी कर सकते हैं। आप सारी चीज़ों को अच्छे से यहाँ पे दो तीन बार धो लेंगे और इसमें ढेर सारा पानी डाल के इसे हम सोक कर देंगे। तो यहाँ पे आप चाहें तो इसे ओवरनाइट के लिए छोड़ दीजिए या फिर इसे चार से पाँच घंटे आप सोक कर लीजिए। तो मैंने इसे ओवरनाइट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था। ओवरनाइट में चावल और दाल बहुत बढ़िया से फूल जाते हैं। वैसे आप गर्म पानी अगर यूज़ करेंगे ना तो चार से पाँच घंटे में भी ये बढ़िया से फूल जाते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे दाल और जो चावल हैं वो बढ़िया से सोख हो गए हैं और एक बार वापस से इन्हें धो लेंगे। और अब धोने के बाद यहाँ पे हम लेंगे ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में डाल के ना इस दाल को हमें बढ़िया से पीसना है। तो इस तरह की आप कोई भी करछी ले लीजिए, उससे आप दाल और चावल अलग कर लीजिए और इसे जार में डाल दीजिए। अब साथ में ही यहाँ पे हम डालेंगे इसमें दही, क्योंकि इसे पीसने के लिए आज हम पानी का यूज़ बहुत कम करेंगे, इसमें हम ज़्यादा मात्रा में दही डालेंगे। क्योंकि आज का जो ये नाश्ता है इसमें ना ही तो हम सोडा का यूज़ करेंगे, ना ही बेकिंग पाउडर, ना ही इनो और ना ही हम इसे फर्मेंट करेंगे। एकदम इंस्टेंट वाली रेसिपी है, झटपट से ये बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए एक हरी मिर्च को मैंने तोड़ के डाल दिया था, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डाल दिया है और जो सारी दाल है ना इसे पूरा पीसने में मैंने यहाँ पे एक कप फ्रेश दही का यूज़ किया है। और अगर आपको ज़रूरत लगे तो यहाँ पे बीच-बीच में आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दें, लेकिन आपको यहाँ पे पानी कम डालना है और दही ज़्यादा डालना है। तो देखिए इसी तरह मैंने सारी दाल को यहाँ पे पीस लिया है और एक बड़े से बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसके बाद हमें यहाँ पे लेनी है वन बाई फोर्थ कप भर के सूजी और सूजी को भी इसमें हम छान के डाल देंगे। आप यहाँ पे बारीक वाली या फिर मोटी वाली किसी भी सूजी का यूज़ कर सकते हैं। अब साथ में ही यहाँ पे हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ में ही डालेंगे थोड़ा सा नमक। हल्दी पाउडर डालने से कलर बहुत बढ़िया आएगा, तो आप इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब दोनों चीज़ों को डालने के बाद बहुत अच्छे से कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए आप इसे फेंट लें, जिससे कि बैटर हमारा बहुत हल्का हो जाएगा और हम जो चीले या फिर डोसे बनाने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और एकदम अमेजिंग बन के तैयार होंगे। तो चलिए यहाँ पे बैटर हमारा बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। इसे ढक के हम पाँच से सात मिनट के लिए बस रेस्ट पे छोड़ेंगे, जितने हम बना लेते हैं चटपटी सी चटनी। तो सबसे पहले बनाएंगे यहाँ पे टमाटर वाली चटनी। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो बिल्कुल पके हुए टमाटर और उन्हें हम रफली चॉप कर लेंगे।
अब हम गैस पे रखेंगे एक पैन या फिर छोटी सी कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो चम्मच मूंगफली के दाने, एक चम्मच तेल ऐड करेंगे, साथ में ही थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा यहाँ पे धनिया डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे ना थोड़ी सी हींग भी आप ऐड कर दें, हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब जैसे ही मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो जाएँगी ना, तब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे बढ़िया से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो चलिए अब यहाँ पे ना दूसरे गैस पे मैंने दूसरा पैन रख लिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी मूँगफली, साथ में ही चना दाल और उड़द दाल। दो से तीन सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से यहाँ पे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अब जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाएँगी, तब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच भर के डेसिकेटेड कोकोनट, क्योंकि अभी पैन बहुत गर्म है और इसी में हमारा नारियल जो है अच्छे से भुन जाएगा। उसके बाद हम सारी चीज़ों को उठाएँगे और जार में डाल देंगे। अब जार में डालेंगे यहाँ पे दो चम्मच भर के फ्रेश दही, साथ में ही एक हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पानी। अब बस ढक्कन लगा के बढ़िया से इसे पीस के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए यहाँ पे हमारी एक चटनी तो बन के तैयार हो गई है, इसे रखेंगे साइड में। और जो टमाटर वाली गैस थी ना, मैंने उसे भी बंद कर दिया है क्योंकि टमाटर सॉफ्ट हो गया है। और इधर हम थोड़ी सी प्याज कट कर लेंगे। साथ में ही एक मैंने मीडियम साइज़ की गाजर ली है, उसे मैं ग्रेट कर लूँगी और हरी मिर्च को भी बिल्कुल फाइन चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे आप वेजिटेबल अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आप यहाँ पे पनीर भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप सारी चीज़ों को स्किप भी कर सकते हैं। तो इस नाश्ते की सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे कई वेरिएशन में बना सकते हैं और अगर आप शुगर पेशेंट हैं तब भी आप ये नाश्ता ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, हेल्दी है। और अगर आप कोई डाइट फॉलो कर रहे हैं या फिर अपना वेट कम करना चाहते हैं तो भी ये रेसिपी एकदम मस्ट है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत अच्छी लगने वाली है। तो देखिए यहाँ पे सब्जियों को मैंने कट कर लिया है और एक छोटी सी बोल में रख दिया है। अब इन्हें मिक्स कर लेंगे और हल्का सा इसमें नमक ऐड कर देंगे। अब साथ में ही यहाँ पे हरा धनिया भी मैंने कट कर लिया है, इसे मैं अलग रखूँगी। तो चलिए यहाँ पे सारी चीज़ें हमारी तैयार हो गई है। अब हम बना लेते हैं टमाटर वाली चटनी, क्योंकि जो टमाटर हैं वो अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो वापस से इन्हें जार में डालेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च और बिल्कुल थोड़ी सी इसमें ऐड करेंगे तीखी वाली लाल मिर्च। साथ में ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के ढक्कन लगा के इसे बढ़िया से पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही बढ़िया सी चटपटी सी हमारी टमाटर की चटनी भी तैयार हो गई है। चलिए अब बना लेते हैं तड़का। तो यहाँ पे एक ही तड़के को मैं दोनों में ही डाल दूँगी, एक एक दो दो चम्मच। तो सिंपली जैसे हम हमेशा तड़का बनाते हैं ना चटनी के लिए, बस वही तड़का यहाँ पे बनाएँगे और दोनों चटनी में एक एक दो दो चम्मच हम ऐड कर देंगे और दोनों ही चटनी हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है। वैसे तो आप यहाँ पे एक चटनी भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप दोनों तरह की चटनी बनाएँगे ना तो हमारा जो नाश्ता है वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा।
तो चलिए यहाँ पे चटनी बन के बिल्कुल तैयार है और जो बैटर है ना उसने भी बढ़िया से रेस्ट कर लिया है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं क्रिस्पी से हेल्दी से डोसे। तो अब यहाँ पे ना बैटर को एक बार वापस से अच्छे से फेंट लेंगे एक दो मिनट के लिए और गैस पे मैंने रख दिया है तवा। अब तवे पे हल्का सा हम ऑयल ग्रीस करेंगे और उसके बाद हम इसे पानी डाल के थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। और उसके बाद लेंगे यहाँ पे एक कॉटन का कपड़ा और तवे को अच्छे से क्लीन कर देंगे। अब इसके बाद हम लेंगे एक लैडर भर के बैटर। अब इसे सेंटर में डालेंगे और इसे ना घुमाते घुमाते हम बिल्कुल गोल कर देंगे। इस तरह आप घुमाते जाइए और जैसे हम dosa या फिर chilla बनाते हैं ना, बस उसी तरह आप इसे बना के तैयार कर लीजिए। अब इसके ऊपर हम डालेंगे चुटकी भर लाल मिर्च, साथ में ही हल्का सा चाट मसाला डालेंगे और हमने जो सब्जियाँ कट करके रखी है ना थोड़ी थोड़ी इनके ऊपर वो लगा देंगे। साथ में ही यहाँ पे हरा धनिया लगा देंगे और थोड़ा सा इसके ऊपर हम डालेंगे बटर। तो बेसिकली आप इस नाश्ते को ना कई फ्लेवर में बना सकते हैं। आप इसके ऊपर सांभर मसाला ऐड कर सकते हैं तो उस जैसा टेस्ट आ जाएगा। साथ में ही आप चाहें तो यहाँ पे पाव भाजी मसाला ऐड कर सकते हैं या फिर बड़ा पाव के लिए हम जो सूखी चटनी बनाते हैं ना चटपटी वाली, वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। आप यहाँ पे चीज़ का वेरिएशन भी कर सकते हैं और यहाँ पे आप पनीर भी डाल सकते हैं। तो आप यहाँ पे एक ही बैटर से कई फ्लेवर का नाश्ता बना सकते हैं और देखिए यहाँ पे ये बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। आप इसका कलर देख सकते हैं कितना ज़्यादा सुंदर आया है। बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं फ्रेंड्स ये। तो चलिए यहाँ पे आपको ना एक और मैं बना के दिखा देती हूँ। तो अब यहाँ पे तवा थोड़ा सा गर्म हो गया है, वापस से इसे पानी डाल के ठंडा कर लेंगे और इसे एक सूखे कपड़े से बढ़िया से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद एक लैडर भरेंगे और इसके ऊपर हम बैटर डाल देंगे और बस गोल गोल घुमाते हुए इसे बड़ा कर लेंगे। और जब ये हल्का सा ड्राई हो जाएगा ना, तब इसके ऊपर हम घी बटर लगा देंगे और साथ में ही कुछ सब्जियाँ और कुछ मसाले ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे ना मैं दूसरा बनाने वाली हूँ बच्चों का फेवरेट चीज़ी वाला, क्योंकि बच्चों को चीज़ वाला खाना था। तो यहाँ पे जब ये ड्राई हो जाएगा तब इसके ऊपर मैंने एक चम्मच भर के टमाटो केचप डाल दी है। आप यहाँ पे शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं या फिर आप यहाँ पे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस भी लगा सकते हैं। अच्छे से चारों तरफ इसे स्प्रेड कर देंगे। अब ऊपर से हम डाल देंगे इस पर मोज़रेला चीज़ और चीज़ डालने के बाद थोड़े से प्याज डाल देंगे, थोड़ा सा नमक और थोड़े से यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे और साथ में ही थोड़ा सा हरा धनिया भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और ऊपर से अब डाल देंगे बटर। और अब गैस की फ्लेम को आप मीडियम टू लो कर दें और चीज़ को मेल्ट होने तक इसे बढ़िया से क्रिस्प कर लें। और देखिए बस एक दो मिनट में ही इस पर बहुत ही बढ़िया सा नीचे कलर आ जाएगा और चीज़ भी हमारी मेल्ट हो जाएगी। तब इसे हम पलट देंगे और इसे उठा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा दूसरा नाश्ता भी बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। वैसे इसे बनाना बहुत बहुत ज़्यादा easy है। सुबह की जब भाग दौड़ होती है तब आप इसे पाँच से दस मिनट में इजीली तैयार कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने प्लेटिंग भी कर ली है। अब आपको ना बिल्कुल पास से मैं दिखा देती हूँ कि कितने ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बन के तैयार हुए हैं। और यहाँ पे चीज़ देखिए मेल्ट हो गई है। अब आपको ना मैं खोल के दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है फ्रेंड्स। खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बच्चों को ये बहुत बहुत पसंद आया।
तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलती हूँ नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ।